हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल wealth creation में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मैकडी को कैसे यूज़ करते हैं। एक मैकडी बहुत अच्छा इंडिकेटर है जिसको यूज़ करते हुए हमें काफ़ी अच्छे सिग्नल्स मिलते हैं। Marico का एक एग्जांपल लेके बताऊंगा। Marico FMCG Company है जो कि जियो डेट कंपनी है, काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहा है। मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, ये वाला वो वीडियो है। आप और डिटेल में जानना चाहते हैं इस कंपनी के बारे में तो ये वाला वीडियो देख लीजिए। तो आप इस वीडियो को देख लीजिए और डिटेल में आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में आपको उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो चलिए आइए शुरू करते हैं हम अपना आज का वीडियो। तो ये Marico का चार्ट है, एडवांस चार्ट। इसमें इंडिकेटर्स में हम आएंगे तो यहाँ पे ऑप्शन है मैकडी, इसको हम क्लिक कर लेंगे मैकडी। तो ये मैकडी का मैंने खोला है पिछले बुल रन का, जो अच्छा खासा बुल रन आया था 2015 में इस स्टॉक में। तो पहले हम इस पीछे की बात करेंगे फिर हम करंट पे आएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैकडी ने हमें सेल सिग्नल दिया है उस स्टॉक के अंदर 161 रुपीज़ पे। तो एक सौ इकसठ रुपये पे मैकडी ने हमको यहाँ पे सेल सिग्नल दिया है। तो कुछ टाइम में स्टॉक 159 तक आया है। उसके बाद 159 आने के बाद यहाँ पे बाय सिग्नल हमको मिला। उसके बाद देखिए ये काफ़ी ऊपर चला गया, स्टॉक 180 का चला गया।
देखिए दोस्तों, मैं आपको बहुत अच्छी स्ट्रेटजी बताता हूँ, पावरफुल स्ट्रेटजी बताता हूँ। आप मैकडी को यूज़ कीजिए, हैकनशी को यूज़ कीजिए और पाँच और बीस दिन की मूविंग एवरेज को यूज़ कीजिए। अगर आप अच्छे रिजल्ट चाहते हैं तो आप इसमें दस और बीस दिन की मूविंग एवरेज भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें भी आपको अच्छे सिग्नल मिलेंगे। आप थोड़ा इनको इंडिकेटर को इम्प्लीमेंट करके देखिए प्रैक्टिकली। मतलब कहने का मेरा मतलब यह है कि इस इंडिकेटर को आप प्लेस कीजिए money control की वेबसाइट पे, वहाँ पे लगा के देखिए, देखिए पास में मतलब पहले कैसे सिग्नल मिले थे इसके अंदर। मतलब चार्ट चार्ट बनता चला जा रहा है, जैसे ट्रेड हो रहा है वैसे वैसे चार्ट बनता चला जा रहा है स्टॉक का। अब स्टॉक के अंदर अगर बाइंग आएगी तो स्टॉक ऊपर जाएगा, सेलिंग आएगी तो नीचे आएगा। ये बात तो आपको भी समझ आ गई होगी। तो पुराना डाटा उठा के देखिए, पुराना रिकॉर्ड उठा के देखिए, मैकडी ने कितने अच्छे रिजल्ट दिए, कितने अच्छे सिग्नल दिए, कितने बार मैकडी सक्सेसफुल हुआ और कितनी बार फेल हुआ। मैंने पाया कि मैकडी बहुत ही अच्छा इंडिकेटर है, ये बहुत ही अच्छे रिजल्ट देता है, लेकिन आपको इसको यूज़ करना आना चाहिए। आपको जो है इसके साथ साथ दो तीन इंडिकेटर और लगाने होंगे, जैसे हैकनशी लगा लिया आपने, इसके साथ आपने मूविंग एवरेज को ले लिया। मैं पाँच बीस दिन की मूविंग एवरेज यूज़ करता हूँ जब मेरा शॉर्ट टर्म व्यू होता है, और अगर मेरा लॉन्ग टर्म व्यू है तो मैं दो पचास और दो सौ दिन की मूविंग एवरेज को यूज़ करता हूँ। देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं स्टॉक सिलेक्शन अच्छा रखता हूँ। मैं ऐसे स्टॉक में इंडिकेटर प्लेस करता हूँ जिनके फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग होते हैं। उल्टे सीधे स्टॉक में मैं इंडिकेटर प्लेस मैं देखता नहीं हूँ उन स्टॉक को। उसमें भी आप इंडिकेटर प्लेस करेंगे तो आपको संभावना है कि आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। इंडिकेटर होता क्या है? इंडिकेटर हमारे दोस्त की तरह तो है। ये हमें ये बताते हैं कि इस वक्त स्टॉक की आने वाली चाल कैसी हो सकती है, ऊपर जाएगा स्टॉक, नीचे जाएगा, कब बाय करें कब सेल करें। लेकिन फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक होगा, गलती से मान लीजिए आपके इंडिकेटर ने फेक सिग्नल दिया, आप फंस गए, तो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है तो आपने हो सकता है अगर ऊंचे के लेवल पे भी ले लिया तो अगर उसके अंदर अच्छी ग्रोथ आने वाली है, अच्छी रिकवरी होने वाली है आने वाले समय में, तो रिजल्ट अच्छे आने वाले हैं, उसके अंदर अच्छे नंबर आने वाले हैं, ग्रोथ आने वाली है, तो स्टॉक के अंदर ऑटोमेटिकली राइज आएगा ही आएगा। तो इसलिए मैं कहता हूँ आप पहले प्रैक्टिस करके देखिए। कोई भी share में निवेश करने से पहले, कोई भी share को बाय करने से पहले आप अपनी प्रैक्टिस करके देखिए, आप जो है काम करके देखिए, थोड़ा पेपर पे लिखिए। जिसके पेपर पे लिखने का क्या मतलब है मेरा, जैसे मान लीजिए लीजिए आपने देखा यहाँ बाय सिग्नल मिला, यहाँ सेल सिग्नल मिला। अब यहाँ बाय सिग्नल मिला, अगर मैं यहाँ बाय करता और यहाँ सेल करता तो मुझे कितने का मुनाफा होता, ठीक है। इसके साथ मैं मूविंग एवरेज को भी यूज़ कर रहा हूँ, उसको रिलेट करके स्ट्रेटजी बना रहा हूँ। मैं थोड़ा डिटेल में समझाता हूँ आपको। देखिए दोस्तों मैं आपको समझाता हूँ, ये मैंने तीन चार इंडिकेटर यूज़ करने के लिए क्यों बोला। एक मैंने पहले भी वीडियो डाला था, मैंने उसमें बोला तीन चार इंडिकेटर यूज़ कीजिए। मैंने इसलिए बोला कि कई बार फेक सिग्नल भी मिलते हैं। जब आप मूविंग एवरेज को यूज़ करेंगे तब आपको पता चलेगा कि चार्ट स्टॉक का कैसे बनना है, स्टॉक अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में। जब स्टॉक कंसोलिडेट होता है तो मैकडी भी फेक सिग्नल कई बार दे देता है, मूविंग एवरेज भी फेक सिग्नल दे देते हैं, और भी इंडिकेटर फेक सिग्नल दे देते हैं। तो आपको अपना एनालिसिस अच्छे से करना होगा, फंडामेंटल भी एक एनालिसिस करना होगा, पहले फंडामेंटल करना है फिर टेक्निकल करना है, ठीक है। टेक्निकल जो हमें बताता है व्हेन टू बाय, और टेक फंडामेंटल बताता है व्हाट टू बाय, क्या खरीदना चाहिए हमें, फंडामेंटल ये बताता है। और टेक्निकल हमें बताता है कोई भी चीज़ अच्छी बुरी है उसको सही समय क्या होगा खरीदने का, मतलब सस्ते दामों में हम खरीदें और महंगों में बेचें, ठीक है। कई बार फेक सिग्नल भी मिलते हैं, लेकिन जब स्टॉक कंसोलिडेट हो तब फेक सिग्नल मिलते हैं। तब आपको ये कोशिश ये करनी है कि जब बाय सिग्नल मिले तब आप बाय कीजिए, और सेल सिग्नल मिलने से पहले सेल करके निकल जाइए, चाहे मैकडी हो चाहे मूविंग एवरेज हो। मैंने इन तीन चार इंडिकेटर को यूज़ करने के लिए इसलिए बोला क्योंकि मैं पर्सनली इन तीनों इंडिकेटर को पसंद करता हूँ, यूज़ करता हूँ। कई बार मुझे नुकसान भी हुआ है, कई बार मुझे फ़ायदा भी हुआ है। जब तेज़ी का टाइम होता है, जब स्टॉक ऊपर की तरफ जा रहे होते हैं, तब हमें अच्छे सिग्नल मिलते हैं। जब मार्केट बुल रन पे होती है हमें अच्छे सिग्नल मिलते हैं, और जब स्टॉक कंसोलिडेट होता है तब हमें, जैसे मैंने अभी बोला, मैं रिपीट कर रहा हूँ बात को, मैं फेक सिग्नल मिलते हैं। मैं अच्छे तो समझाने के लिए बोल रहा हूँ ताकि न्यू बिजनेस को अच्छे से समझ आए, ताकि उसका नुकसान ना हो मार्केट के अंदर, ठीक है। मैं सच्ची बात बोलूँ आपको, सच्ची बात बोलूँ, मैं इंडिकेटर को पहले बहुत ज़्यादा देखता रहा, बहुत ज़्यादा प्लेस करता रहा, प्रैक्टिस करता रहा। फाइनली मैंने क्या किया, मैंने एक, देखो मैं आपकी रिक्वेस्ट पे वीडियो बनाया, आपकी डिमांड पे वीडियो बनाया मैकडी के ऊपर। पर्सनली मैं सच बोलूँ, दिल से बोलूँ, झूठ झूठ नहीं बोलूँगा, मैं इंडिकेटर को यूज़ करना मैंने थोड़ा कम कर दिया। मैं सिर्फ मूविंग एवरेज को यूज़ करता हूँ, ठीक है। और मैं कोशिश करता हूँ कि मैं अच्छे स्टॉक को करेक्शन पे बाय करूँ, सस्ते में बाय करूँ, करेक्शन पे बाय करूँ और मूविंग एवरेज को यूज़ करूँ पाँच और बीस दिन की, जब मेरा शॉर्ट टर्म व्यू है। और जब मेरा लॉन्ग टर्म व्यू है तो मैं बीस, दो, पचास और दो सौ दिन की मूविंग एवरेज को यूज़ करूँ। बाकी ये स्ट्रेटेजी भी अच्छी है, ये भी अच्छा कामकाज करती है। आइए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और थोड़ा डिटेल में मैं आपको समझाता हूँ। आइए थोड़ा वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, पहले थोड़ा सा बेसिक इन्फॉर्मेशन दे दे दूँ मैकडी के बारे में। आइए
तो देखिए, जब भी आप मैकडी को अप्लाई करें तो आपको शुरू शुरू में थोड़ा मुश्किल होगी मैकडी को अप्लाई करने में, थोड़ा सा इसमें फेक सिग्नल मिलते हैं। जब भी आप अप्लाई करें तो हमेशा देखें कि थोड़ा गैप होना चाहिए इसके अंदर। जब ये काट रही है लाइन, तो ये दो तरीके की लाइन बनती है इसके अंदर, एक ब्लू कलर की, एक रेड कलर की। जब भी ब्लू कलर वाली लाइन हमेशा ऊपर आएगी और रेड कलर वाली लाइन हमेशा नीचे रहती है, जब बाय सिग्नल बनता है हमारा। तो जब ब्लू कलर वाली लाइन है नीचे से काट के ऊपर की तरफ चली जाती है तो हमारा एक बाय सिग्नल जनरेट होता है। तो इस तरीके से यहाँ पे हमारा बाय सिग्नल जनरेट हुआ। उसी के बाद हम दोबारा देखें तो उसके बाद यहाँ पे एक छोटा सा बाय सिग्नल दिया इसने हमें, इस, इसने बाय सिग्नल दिया हमें 179 पे। उसके बाद शॉर्ट टर्म में ही 199 का हो गया। उसके बाद फिर इसने सेल सिग्नल दिया यहाँ पे, थोड़ा सा फिर ये स्टॉक नीचे आ गया। उसके बाद फिर इसने यहाँ पे बाय सिग्नल दिया। उसके बाद देखें बाय सिग्नल दिया तो कितना ऊपर चला गया स्टॉक। इसने बाय सिग्नल दिया हमको 186 पे। उसके बाद स्टॉक 209 रुपये हो गया, 209 रुपये का हो गया। उसके बाद 209 के बाद इसने यहाँ पे सेल सिग्नल दिया हमको, तो उसके बाद स्टॉक थोड़ा सा नीचे आ गया। उसके बाद वन, वन एटी फोर का आ गया। उसके बाद इसने 203 रुपये पे बाय सिग्नल हमको दिया। उसके बाद शॉर्ट टर्म में हम देखें तो ये दो सौ बाईस रुपये हो गया। तो इस तरीके से ये मैकडी बहुत अच्छा इंडिकेटर है, आप इसको यूज़ कीजिए, इसमें काफ़ी अच्छे सिग्नल्स मिलते हैं। तो उसी तरीके से फिर ये मैंने अभी का करंट का खोला है आज का। तो यहाँ पे देखिए इसने सेल सिग्नल दिया था हमको जब नोटों का वशीकरण हुआ, उसके बाद ये नीचे आ गया स्टॉक। उसके बाद यहाँ पे इसने बाय सिग्नल दिया हमको 252 पे। उसके बाद थोड़े टाइम में ही 256 तक गया ये। उसके बाद थोड़ा फिर नीचे आया, फिर, फिर इसने यहाँ पे बाय सिग्नल दिया हमको दोबारा 245 पे। 45 के देने के बाद 260 हो गया स्टॉक। उसके बाद इसने फिर यहाँ पे दोबारा बाय सिग्नल दिया 269 पे। उसके बाद ये 280, 285 तक, 281, 285 तक हो गया। तो इसी तरीके से मैं इसको और खोल लेता हूँ, अभी का पूरा हमें पता चल जाएगा। तो इस तरीके से फिर इसने यहाँ पे बाय सिग्नल दिया था 267 पे, लेकिन देखिए यहाँ पे छोट गैप कम है, तो आप कोशिश कीजिए जब बड़ा गैप मिले, जैसे यहाँ बड़ा गैप मिला था तो ये सही था, यहाँ पे भी बड़ा गैप मिला था तो ये सही था। तो इस चीज़ को आप हमेशा देखें, जब गैप बड़ा हो तभी इसको अप्लाई करें तो अच्छा सिग्नल मिलता है। तो इसमें आप आरएसआई को भी देखें, जब जैसे यहाँ ओवरबोर्ड के लेवल पे पहुँच गया तो उसके बाद थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग हो जाती है स्टॉक के अंदर। जब भी R S I eighty, eighty five तक हो जाए, तो जैसे यहाँ पे 80 की आर एस आई हो गई थी, ये स्टॉक 323 तक चला गया था। उसके बाद ये नीचे आया 315 रुपये का। तो उस तरीके से अब यहाँ पे इसने बाय सिग्नल दिया है, आप ध्यान से देखें तो एक छोटा सा बाय सिग्नल दिया है इसने यहाँ पे 301 रुपये पे दिया था। 301 रुपये पे देने के बाद ये स्टॉक सीधा ऊपर चला गया था 323 पे। उसके बाद आरएसआई को भी देखें तो ओवरबॉट हो गया तो थोड़ा सा नीचे आया 315। उसी तरीके से मैंने एक और स्टॉक निकाला है इंडियन बुल हाउसिंग फाइनेंस। ये हाउसिंग लोन की कंपनी है, इकलौती ऐसी कंपनी है जो कि काफ़ी अच्छा डिविडेंड देती है, अपने शेयर होल्डर को डिविडेंड देके रिवॉर्ड करती है, सबसे ज़्यादा डिविडेंड देता है ये स्टॉक। तो इस तरीके से यहाँ देखें, यहाँ पे बाय सिग्नल जनरेट हुआ था 642 पे। उसके बाद इसने सेल सिग्नल यहाँ जाके दिया हमको, यहाँ पे 831 पे।
उसके बाद फिर यहाँ पे इसने बाय सिग्नल दिया हमको 921 पे। उसके बाद ये स्टॉक ऊपर चला गया 962 पे। अब यहाँ पे इसने एक दिया बाय सिग्नल छोटा सा, स्टॉक ऊपर भी गया, लेकिन इसमें आप ये देखें जब हमेशा मोटा गैप बने, मैं इसको छोटा करके दिखाता हूँ आपको और अच्छे से समझ आएगा। ये देखिए, जब ये काफ़ी मोटा गैप बनेगा ना इसके बीच में, इन दोनों लाइन के बीच में जब बाय सिग्नल जनरेट होगा, इसके दोनों के बीच में जब गैप बनेगा काफ़ी अच्छा, तभी आपको पता चलेगा कि ये जेन्युइन है बाय सिग्नल। अदरवाइज़ इसमें थोड़े फेक सिग्नल भी मिलते हैं।
दोस्तों इस वीडियो को समाप्त करने से पहले, ख़त्म करने से पहले मैं आपके डाउट्स को क्लियर करना चाहता हूँ। मैं आपको अंधेरे में नहीं रखूँगा। पर्सनली मैं बोलूँ, सच बोलूँ, ये वीडियो मैंने अपने फॉलोअर की डिमांड पे बनाया। कुछ मेरे चैनल के मेरे भाई और मेरे दोस्त कह रहे थे कि आप जब मैकडी के ऊपर वीडियो बनाइए। मैकडी को मैं यूज़ ही नहीं करता। इसमें फेक सिग्नल भी कई बार मिलते हैं, इसमें कई बार नुकसान भी हो जाता है, कई बार अच्छी अपॉर्चुनिटी, अच्छा मौका, सुनहरा मौका होता है बाय का, लेकिन कई बार फेक सिग्नल भी मिल जाता है, इसलिए मैं यूज़ नहीं करता। पता नहीं, देखो मैं अपने व्यूज़ शेयर कर रहा हूँ, मैं यूज़ नहीं करता। हो सकता है शायद आप यूज़ करते हो, आपको अच्छे रिजल्ट मिलते हो, आप इसको यूज़ करके खुश हो तो आप इसको कंटिन्यू कीजिए। मैं मूविंग एवरेज को यूज़ करता हूँ। देखो मैंने दोबारा रिपीट कर दी बात, ठीक है। मैं अपने सारे वीडियोज़ में बोलता आया हूँ कि मैं मूविंग एवरेज पर ही भरोसा रखता हूँ और मैं फंडामेंटल देखता हूँ, ठीक है। आप यूज़ करना चाहे तो अपने रिस्क पे कीजिए, इंडिकेटर अच्छा है। उसके साथ साथ आप एक बार देख लीजिए, मूविंग एवरेज को प्लेस कर लीजिए, हैकनशी को प्लेस कर लीजिए, देख लीजिए इन तीनों इंडिकेटर में से कौन सा आपको अच्छा लगता है। जो आपको अच्छा लगे आप उनमें से एक इंडिकेटर को पकड़ लीजिए तो आपको शायद अच्छे रिजल्ट मिले। तो इसी के साथ मैं अपना वीडियो को समाप्त करता हूँ, वीडियो को ख़त्म करता हूँ। थैंक यू वीडियो को देखने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए था, किसी तरीके की बाय सेल होल्ड रिकमेंडेशन नहीं है। कोई भी share खरीदने से पहले अपने फाइनेंशियल प्लानर, financial advisor से बात करने के बाद ही कोई बाय सेल होल्ड का डिसीजन लीजिएगा। अगर आपका फाइनेंशियल प्लानर और financial advisor नहीं है तो खुद रिसर्च कीजिए, खुद एनालिसिस कीजिए, पढ़ाई कीजिए, ठीक से एनालिसिस कीजिए, या उसके बाद किसी निर्णय पर पहुंचिए। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you so much and God bless you. Bye.